बिग बॉस टैन को याद करें तो कंटेस्टेंट रही बानी जे को भुलाया नहीं जा सकता बानी जे पिछले दिनों अपने बॉइफरिंड युवराज ठाकूर को लेकर सुर्खियों में थी खबर के मताबिक बानी ने अपने सभी रिष्टे खत्म करते हुए अपने बॉइफरिंड युवराज ठाकूर से ब्रेक अप कर लिया था लेकिन अब इस प्यार भरी कहानी में ट्विस्ट आ गया है खबर है कि बानी और युवराज में पैच अब हो गया है अजी हम ये खबर यू ही नहीं कह रहे हैं हमारे पास सबूत है जो ये बयान कर रहा है कि इन दोनों के बीच फिर से प्यार भरा रश्ता शुरू हो गया है बानी ने अपने इंस्टरग्राम अकाउंट पर कुछ तस्वीरे शेयर की हैं देखिए जहां बानी ने अपने ट्विटर और इंस्टरग्राम अकाउंट पर एक अजीब सा मेसेच पोस्ट किया था तो वही बानी के बॉइफ्टिन यूवराश ने लाइफ चैट के दोरान अपने फैन को खुलासा करते हुए कहा था कि मैं अभी सिंगल हूँ इसके बाद जगजाहिर हो गया था कि इन्हों ने एक दूसरे से रिश्टे खत्म कर दिये हैं और दोनों ने अलग होने का फैसला ले लिया है ब्रेक अप के बाद ये भी खबर तेज हो गई थी कि ब्रेक अप के पीछे बिग बॉस कॉंटिस्टेंट जेसन शा का हाथ है बता दे उस दौरान बानी जेसन एक दूसरे के करीबा रहे थे और टाइम बिताते दिख रहे थे शायद यही वज़त है कि युवराच ने बानी से ब्रेक अप कर लिया था